हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है एक और नए कमाल के वीडियो में। तो आज हमारे पास है वन प्लस का wireless bullet Z two device, जो कि इससे संबंधित मुझे काफ़ी ज़्यादा सवाल आ रहे थे, तो मैंने इसलिए इसकी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ इसे रिपेयर करने के बाद। जो मेरे हाथ में है ये है वायरलेस जेड, जो कि फ़िलहाल तो काफ़ी आसानी से ओपन हो जाता है, लेकिन मेरे पास जो अभी तक जितने भी आए हैं वो वायरलेस जेड ही आए हैं। ये शायद फर्स्ट डिवाइस होगा या शायद एक दो आगे और आगे होंगे। तो जो वायरलेस जेड टू डिवाइस है इसमें देखिए ओपन होने का ऑप्शन नहीं दिखता है कहीं से भी, उसमें आसानी से उसको रबर को हटाने के बाद ओपन हो जाता है। ये देखने में तो ऐसा लगता है कि शायद ये पूरा ही पैक हो, कहीं से ओपन होने का सिस्टम नहीं हो। हालांकि इसको भी बड़ी आसानी से रिपेयर करेंगे और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में मैंने काफ़ी इंटरेस्टिंग जानकारी दी है आपके लिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद आपको काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी दबा देना। यहाँ पर ये देखिए हमने जो बुलेट वायरलेस जेड टू है इसको कनेक्ट कर लिया अपने डिवाइस से, और उसके बाद मैं इसमें गाना प्ले करूँगा और गाना प्ले करने के बाद इसमें आपको मैं साउंड चेक करा रहा हूँ कि किस, इसमें दिक्कत क्या है असलियत में। मैंने गाना यहाँ पे प्ले कर दिया है और उसके बाद मैं आपको साउंड चेक कराता हूँ। देखिए इसमें एक साइड से आवाज़ नहीं आ रही है, तो जब तक साउंड चेक करिए आप, तो मैं यहाँ तो दोस्तों आपने देख लिया इसमें एक साइड से आवाज़ आ रही है और एक साइड से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो हम जो जिस साइड से आवाज़ नहीं आ रही है उसको पहचान के लिए यहाँ पे हम एक इसमें गांठ लगा दे रहे हैं, जिससे कि हमें मालूम हो जाए कि इस साइड में आवाज़ नहीं आ रही थी, क्योंकि दोबारा से चेक करना पड़ेगा तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। ये साइड है इसकी जो बटन वाली साइड है, तो इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा जो वायरलेस जेड है उसमें जो सेंसर होता है वो बैटरी वाली साइड होता है, लेकिन इसमें जो सेंसर होता है वो बटन वाली साइड ही होता है। यदि आपके डिवाइस में ऑन ऑफ की दिक्कत आ रही है तो आप इधर की ही साइड को खोलें जिस साइड में चार्जिंग सॉकेट लगता है और आपके बटन है। मैं यहाँ पे ग्लू का इस्तेमाल और लिक्विड का इस्तेमाल इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि लिक्विड से जो बॉडी होती है वो थोड़ी ख़राब सी हो जाती है। मैंने पहले ज़्यादातर जो डिवाइस है वो लिक्विड डाल के ही ओपन किए थे, हालांकि लिक्विड डाल के भी आसानी ओपन से ओपन हो जाता है और मैं हॉट करके वो निकाल रहा हूँ तो भी आसानी से ओपन हो जाता है। मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा इसमें गर्म करके निकालने में, तो इसलिए मुझे ज़्यादा अच्छा गर्म करके निकालना रहा, जो कि बॉडी भी जो सेफ रहती है इसकी जो भी डिवाइस है हमारा, और फिर दोबारा से इसको ग्लू लगा के चिपका देते हैं तो वो आसानी से चिपक भी जाता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे एयर हॉट मशीन का इस्तेमाल करके इसको गर्म करके निकाला है, ठीक है।
ये पांच वायर होते हैं इसमें। ये जो वायर है हम इसको निकाल के देखेंगे कि इसका वायर कहीं से टूटा हुआ तो नहीं है, ठीक है। इसमें ज़्यादातर जो नेक बैंड होते हैं, चाहे आपका वायरलेस जेड हो, वायरलेस जेड टू हो, कोई भी देखो, उसमें ज़्यादातर जो समस्या रहती है वो रहती है आपकी जो वायर होते हैं उसकी डैमेज की। देखिए यहाँ पे मैं इसकी क्लिप को निकाल ले रहा हूँ इसकी बॉडी से बाहर। यहाँ पे थोड़ा ये फंसा हुआ है ग्लू की वजह से, हालांकि निकल जाएगा बड़ी आसानी से, ये निकल चुका है। अभी मैं इसमें देखिए ये देख रहा हूँ कि इसमें वायर तो नहीं टूटे हुए हैं। देखिए यहाँ पे ये मैंने निकाल लिए और ये थोड़ा हार्ड निकल रहे हैं। देखिए इसमें ये देखिए हरा वाला और नीला वाला, वाला जो वायर है वो दोनों ही टूटे हुए हैं, जो कि आवाज़ के लिए होते हैं। बाकी जो वायर होते हैं वो सेंसर के लिए होते हैं। तो हालांकि मैं यहाँ पे इसको कट करूँगा और कट करने के बाद ही इसको दोबारा से एडजस्ट करूँगा, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि मैं इसको सिर्फ हरा वाला और नीला वाला जोड़ दूँ तो कुछ समय बाद ये बंद हो जाए, ठीक है। तो इसलिए मैं इसको प्रॉपर कट करके दोबारा से तभी इसको एडजस्ट करूँगा। तो दोस्तों मैं आपको आगे जानकारी देना चाह रहा था कि ये जो नेक बैंड है ये हमारी आई थी बिहार से, ठीक है। बिहार से आई थी। विकास बुरला करके एक साहब हैं जो कि सब इंस्पेक्टर हैं बिहार के किसी थाने में। मैं एग्जैक्ट आपको नाम नहीं बता सकता प्लेस का। तो सबसे पहले तो सर को बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने हमारे ऊपर ट्रस्ट किया और ट्रस्ट करने के बाद हमारे पास इसको भेजा बाई कोरियर, और हमने भी इसको रिपेयर करने के बाद सर को इसको पहुंचा दिया है। जब तक हम वीडियो को इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं और मैं इसको अपलोड कर रहा हूं तो शायद जब तक ये नहीं पहुंची थी उनके पास, तो मैं अगर वो देख रहे हैं इस वीडियो को तो इस वीडियो को नीचे कमेंट करके बता देना कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा हमारे साथ, ठीक है। हालांकि वो एक सब इंस्पेक्टर हैं, पुलिस वाले हैं, तो शायद से कमेंट नहीं कर पाएंगे, मैं समझ पा रहा हूँ। अगर चाहें तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो सर आपके लिए एक बार फिर से मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि आपने हमारे ऊपर ट्रस्ट किया, ठीक है। और मैं जानकारी यही देना चाह रहा था आपके लिए लास्ट में। और यदि आपको हमारे पास अपनी नेकबैंड वगैरह भेजनी है तो मैं प्रॉपर एक वीडियो लेकर आ रहा हूँ उसके ऊपर। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, जो कि आप मैं वहीं से आपको अपना एड्रेस और जो मोबाइल नंबर है वो प्रोवाइड करा देता हूं, जिससे आप मुझसे बात कर सकते हैं। बात करने के अलावा मैं एड्रेस वगैरह आपको वहीं पर दे दूंगा, जिससे कि आप हमारे पास अपना जो नेक बैंड है उसे रिपेयर कराने के लिए भेज सकते हैं। हालांकि रिपेयर कॉस्ट जो रखी हुई है मैंने डेढ़ सौ रुपये रखी हुई है, यानी वन फिफ्टी आर एस है किसी भी नेक बैंड के लिए, चाहे आपके जो नेक बैंड है उसमें दोनों साइड वर्क नहीं कर रही है, चाहे वो पावर ऑन ऑफ दिक्कत कर रही है या फिर एक साइड वर्क कर रही है। रिपेयर कॉस्ट फिक्स है डेढ़ सौ रुपये। आप चाहे तो भेज भी सकते हैं अपना नेक बैंड, और अगर आप चाहे तो खुद से रिपेयर करना चाहते हैं तो रिपेयर भी कर सकते हैं। मैं इंट्रोडक्शन आपको इसके बारे में जितनी भी नॉलेज है वो बता दूंगा। आप इंस्टाग्राम पर मैसेज करना मैं और अपने जो नेक बैंड है उसका फ़ोटो भेजना, मैं उसके बारे में आपको जानकारी दे दूंगा आपको किस प्रकार से रिपेयर करना है, ठीक है। हालांकि आप हमारी वीडियो देखकर भी रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इसके जो वायर हैं नेक बैंड के, इसको कट कर लिया है। इसमें पांच वायर निकले हैं, ठीक है। पांच, पांचों के पांचों वायरों पर प्लास्टिक की कोटिंग लगी हुई होती है, जिसको मैं इस माचिस की सहायता से या आग जला के इनको निकाल ले रहा हूँ ताकि जो प्लास्टिक की कोटिंग जो है इनके ऊपर से वो हट जाए और ये आसानी से सोल्ड हो जाए, ठीक है। पाँचों वायरों को हमने सोल्ड करना पड़ेगा और पाँचों वायरों को सोल्ड करने के बाद हमारा जो नेकबैंड है वो हंड्रेड परसेंट रिपेयर हो जाएगा। हालाँकि मुझे ऐसा लगता है कि जो वन प्लस की जो वायरलेस जो नेकबैंड हैं इनमें ज़्यादा से ज़्यादातर ही दिक्कत है, क्योंकि मेरे पास ये अभी तक लगभग डेढ़ सौ के करीब पार्सल आ चुके हैं और मैंने उनको रिपेयर किया है। तो मुझे ऐसा भी लगता है कि इनको ज़्यादातर लोग रिपेयर नहीं करते हैं और सर्विस सेंटर की तो सारी समस्या ही आप सर्विस सेंटर ले जाओगे तो 99% वो आपको वापस ही करेंगे, वो रिपेयर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो यदि आपके यहाँ पर कोई बंदा रिपेयर नहीं कर पा रहा है या आपसे खुद से रिपेयर नहीं हो रही है तो आप हमारे पास भेज सकते हैं बिना किसी टेंशन के। आप ये ना समझें कि आपने हमारे पास भेज दिया तो आपका पार्सल गुम हो जाएगा। अगर हमारे पास पहुंचता है तो आपका पार्सल हमारे यहाँ से सक्सेसफुली रिपेयर करने के बाद भेज दिया जाएगा और आपको इन्फॉर्म भी कर देंगे हम व्हाट्सएप के द्वारा कि आपका पार्सल कहाँ है, आपको ट्रैकिंग नंबर वगैरह सब कुछ दिया जाएगा। तो उस बात की टेंशन ना लें, एक भी सिंगल भी ऐसा आदमी नहीं है जिसका पार्सल बीच में अटका हो या फिर हमारे पास आने के बाद उनके पास नहीं पहुंचा हो, ठीक है। मैं अभी तो इस वीडियो में नहीं दिखा पा रहा हूँ बाकी डिटेल, क्योंकि मैंने वो जो डिटेल्स हैं वो रिकॉर्ड नहीं की, की हुई है। जो मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ प्रॉपर आपके लिए नेकबैंड से संबंधित कि किस प्रकार से भेज सकते हैं, क्या-क्या प्रोसेस है, उस वीडियो में मैं आपको सब कुछ क्लियर करूँगा कि कैसे भेजना है, कितने लोगों ने अब तक हमारे पास नेकबैंड भेजी है, जितनी भी डिटेल हो सकेगी मैं आपको दे दूँगा, ठीक है। ये देखिए इसके ऊपर एक रबर टाइप की लगी हुई होती है, तो इसको पहले हटाना पड़ेगा, तभी हमारे वायर को वायर जो है लगे हुए हैं उस पर सोल्डर काम करेगा। यदि इसे नहीं हटाएंगे तो सोल्डिंग नहीं हो पाएंगे, ना ही पुराने वायर निकल पाएंगे इसमें से और ना ही नए वायर इसमें लग पाएंगे, ठीक है। पांच वायर हैं, इस पर मैं पेस्ट लगा ले रहा हूँ हल्का हल्का और उसके बाद आयरन की मदद से मैं इनको निकाल दूंगा, ठीक है। एक एक करके वायर निकाल सकते हैं, यहाँ पर आप एक साथ भी निकाल सकते हैं। ये रेड वायर है, वाला जो वायर है ये सेंसर के लिए जाता है, एच ए डबल एल लिखी हुई है, ये भी सेंसर के लिए जाता है और एच माइनस भी सेंसर के लिए जाता है, ठीक है। एल प्लस एल माइनस जो है वो साउंड के लिए जाते हैं, जो स्पीकर लगे हुए थे लेफ्ट साइड वाले, यानी जो बैटरी वाला साइड वाला जो वायर होता है उसमें जो स्पीकर होते हैं वो ले, लेफ्ट और right, left minus left plus वाले होते हैं, ठीक है। सारे के सारे वायरों को लगा देना है। लगाना इस प्रकार से एच प्लस पे रेड वायर, वायर लगाना है, एच ए डबल एल पे हाल पे गोल्डन वायर लगाना है और एच माइनस पे ब्लैक वायर लगाना है और एल प्लस और एल माइनस पे आप नीले और हरे में से कोई सा भी वायर किसी पे भी लगा सकते हैं बिना किसी टेंशन के, ठीक है। ये देखिए सारे के सारे वायर यहाँ पे कनेक्ट हो चुके हैं हमारे डिवाइस में। उसके बाद मैं इसको एक बार दोबारा से चेक भी करूँगा। ये देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं, मैं क्लियर विजिबल करा रहा हूँ आपको। आप बिना टेंशन के अपना डिवाइस को रिपेयर कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कीजिए। तब तक हम अपने डिवाइस को यहाँ पे फिक्स कर रहे हैं, ठीक है। ये देखिए इसकी जो फिटिंग है वो बिल्कुल फिक्स हो चुकी है बिना किसी झंझट के। हालांकि अगर ये वायरलेस जेड होता तो हमें इसमें थोड़ा और कम टाइम लगता, लेकिन जेड टू है, इसकी जो बॉडी है ये बीच में से दो पार्ट में डिवाइड हो गई है। अभी मैं इसको एक बार दोबारा से चेक कर रहा हूँ, मैंने गाना इसमें प्ले कर दिया है, ठीक है। करते हैं किस प्रकार से इसमें साउंड वगैरह आ रहा है नहीं आ रहा है प्रॉपर।
तो दोस्तों हमारा जो नेक बैंड है उसके जो दोनों जो स्पीकर है उनमें प्रॉपर आवाज़ आ चुकी है। इसकी जो बॉडी है इसको हम चिपकाएंगे क्योंकि ये बिना चिपके लगेगी नहीं। जिस फोल्डर, जिस ग्लू से हम फोल्डर लगाते हैं उसी से इसको चिपकाएंगे क्योंकि आने वाले समय में ये दोबारा से भी ओपन करना पड़ सकता है। यदि हम इस पर फेविक्विक या एल पी वगैरह लगा देंगे, जो एल पी भी बोल देते हैं उसको फेविक्विक बोल देते हैं, तो एक बार फिक्स होने के बाद वो दोबारा से निकलना मुश्किल हो जाता है। ये जो ग्लू है हम इससे जिसको लगा रहे हैं ये गर्म होने के बाद बड़ी आसानी से निकल जाता है। तो दोस्तों इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर दिए सब्सक्राइब। तो दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जाते जाते एक बार ऐसा ही सर के लिए भी बोलते हैं सारे मिलके, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you sir जी, एक बार फिर से।